क्या कॉंग्रिस का हाथ हिंदू विरोधियों के साथ है? ये सवाल इसलिए क्योंकि यूपी में इत्याद मिल्लत काउंसल के अध्यक्ष मौलाना तौकिर रजा ने कॉंग्रिस का समर्थन करने का अलान किया है ये वही मौलाना है जिनका हिंदू विरोधी वीडियो बारल हो रहा है और अब मौलाना तौकिर और कॉंग्रस के साथ पर बीजेपी ने सवाल उठाए हिंदू विरोधियों को हाथ का साथ यूपी की लड़ाई असी बीज पर आई हिंदूों से घ्रिणा पर रण इतिहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष मौलाना तौकिर रजा खां के कॉंग्रस के समर्थन के ऐलान के साथ ही वो पार्टी के लिए मुसीबत बन गए है मौलाना तौकिर रजा का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो हिंदूों को धमकी देते सुनाई दे रहे है जिस दिन मेरा ये नौजवान कानून अपने हाथ में लेने पर मजबूर हो गया तो तुम्हें रुक्तान में जहीं बना हो नहीं दे बीजेपी ने वाइरल वीडियो को लेकर कॉंग्रिस पर निशाना साधा है पार्टी के प्रवक्ता संबित पातरा ने कहा है कि यूपी में कॉंग्रिस और समाजवादी पार्टी के बीच इस बात की होड़ चल रही है कि हिंदूों के खिलाफ ज्यादा घ्रेना कौन उगल सकता है हिंदूस्तान का नक्सा बदलने वाले लोग जिन लोगों के मनसूबों में इस प्रकार की कारसादी है कि वो हिंदूस्तान के नक्सा को बदलना चाते हैं कानून की विवस्था को पलटना चाते हैं स्वभावी कुरूप से वैसे लोगों का समर्थन कॉंग्रेस पार्टी लेती है ये कोई कॉंग्रेस पार्टी के लिए नया विशे नहीं है। किस प्रकार से दंगे भड़काना, हिंदूओं को डराना, हिंदूओं को बाटना और केवल और केवल अपने परिवार की राजनीती को आगे बढ़ाना। हिंदूओं के खिलाब जहर उगलने वाले अब बास सिद्धिकी के इंडियन सेकुलर फ्रेंट के साथ गड़बंदन कॉंग्रिस देखिया। बरेली से तालुक रखने वाले मौलाना तौकीर, रजा, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड़रा को सच्चा सेकुलरिस्ट पताते हैं। लेकिन अखलेश यादाव और योगी आधित्यनात का विरोध कर रहे हैं। आला हजरत खांदान से होने की वज़ा से यूपी में मौलाना तौकीर का बरेली के मुसल्मानों पर खास प्रभाव माना जाता है। और जिस तरह वो हिंदू के खिलाब जहर उगल रहे हैं ऐसे में सवाल ये कि क्या इस बार यूपी का संग्राम हिंदू मुसल्मान या यू कहें कि 80-20 पर होगा।